नमस्कार कनाक जीमान चनल में आपका स्वागत है आज चुकी मुशलमान भायों का एक पवित्र पर्व बकरीद है उस बकरीद के बारे में हम कुछ जानेंगे कि आखिर बकरीद की परंपरा कब से शुरू हुई बकरीद क्यों मना जाता है मुसलमान भायों लोग बड़ी ही सुद्धता के साथ इस पर्व को मनाते हैं आखिर इसके पीछे क्या कारण रहा है मैं आज मिलूंगा एक ऐसे ब्यक्ति से जो समाज में उनकी बहुत सारी भूमिकार रही है और कौम के बारे में भी वो कुछ बताएंगे और बकरीद की परं आपका नाम जानना चाहेंगे मेरा नाम नसर इमाम एकबाल है तो मैं यह जानना चाहूंगा कि आज तो बकरीद है तो बकरीद की परंपरा कोब से सुरू हुई बकरीद की परंपरा ये हज़रत इबराहीम अलिएसलाम के ज़बाने से शुरू ही हज़रत इबराहीम अलिए के नाम से जाना जाता था और वो नबी थे और बहुत ही मतलब अल्ला के खरीब थे और वो अल्ला से अतना महबत करते थे कि अल्ला के कहे हुए पर वो सारा काम करते थे तो उन्होंने एक खाफ देखा एक के तुम्हारा जो सबसे अजीज है उसको तुम कुरवानी दो तो उन्होंने अपनी कुछ चीज़े कुछ जानवर उन्होंने कुर्बानी दे दिया उसके बाद गोया सारी चीज़ जतनी भी चीज़े थी उनके पास जतना उट था बक्रा था सारा कुर्बानी दे दिया लेकिन अल्ला ने कहा जो तुमको सबसे अजीज है वो कुरबानी दो तो उन्होंने अल्ला ने पूछा कि क्या तुमारा सबसे अजीज है तो उन्होंने बताया कि हमारा सबसे अजीज हमारा बेटा हदरत इसमाईल अलेहिसलाम है तो उन्होंने कहा कि उसकी कुर्वानी दो और नभी इबराहीम अपने बेटे से कहते हैं कि बेटा अल्लाह के नाम पे तुमको कुर्वान होना है तो उस वक्त इसमाईल अल्यस्सलाम ने कहा कि अब जान मैं तयार हूँ चलें आप कुर्वान का और लेगर कि वो चले गए कुर्वानी देने और उसी असना में जो है जब वो कुर्वानी दे रहे थे तो उनके बेटे इसमाईल अल्यस्सलाम ने कहा कि अब आप हमें अपने कान पे अपने आख पे पट्टी बान लें आप और पट्टी बान करके ऐसा ना हो कि आपको मतलब बाप का एक महबत जग्या है जिसकी वज़े से आप मेरे कुर्वानी नहीं कर सके हैं और अल्ला के नजदीक मेरे कुर्वानी कबूल नहीं तो उन्होंने वैसे ही किया लेकिन उसी वक्त जो है छोड़ी इनके हांसे छटक गई और वहां पे जब जबा किया उन्होंने तो उस वक्त जो है आँख खोला तो देखा कि वो दुम्बा पड़ा हुआ है तो कुर्वानी भी हो गईए और अला है कुबल भी कर लिया तो ये कुर्वानी का मतलब में ये है इसी एदूल अजहा के नाम से जानते हैं हम सबी मसल्मान बहुत सी चीजह ऐसी है हम चुटके आलम नहीं हैं इस पर बहुत सा मतलब बयान नहीं दे सकते हैं लेकिन इतना जरूर है कि एक मुसल्मान होने के नाते, एक मितलब इमान वाला होने के नाते हम ये चीज़ जरूर बता सकते हैं कि हम दुल अज़ा क्यों मनाते हैं, पुर्बानी हम क्यों देते हैं तो उसी परंपरा को ले करके हज़रत इबराहिम अलिए सलाम के आज तक हमारे जो नभी पैगंबर मुहमद सलल्लाव अलिह सलम जो हैं उन्होंने इस पैगाम को दिया और पुरान में और हदीश में ये सारी चीज़े वाज़ हुई और उस चीज़ को आज हम लोग बहुत इस से मनाते हैं इस तरह से कुर्बानी हदीश और कुरान की चीज़े हैं ये जब से धर्ती शुरू ही तब से मनाते लोग आ रहे हैं मुसलमान भाई और इस कुर्बानी की चीज़ है अपने बेटे को कुर्बान कर देना अल्ला के नाम पर एक बहुत बड़ा रहस्य है और इस चीज को मुसल्मान लोग बड़ी बाखुवी से मनाते हैं, एक बकड़े को ला करके बच्ची की तरह पोचना पालना और फिर उसकी कुर्बानी देना अपने आप में हिर्दे विदारक चीजे होती हैं, वैसे सब धर्म में धर्म के परती संपन्ता या धर्म के परती और जानना चाहूँगा, कि इसमें चुकि हर तबके के लोग हैं, तो जिनके पास वो कुर्बानी देने की छमता नहीं है, वो इस पर्म को किस तरह से मनाएंगे और क्या करेंगे, दिखिए कि कुर्बानी किसी चीज की कुर्बानी होती है, मसलर ये कि कोई अपने बाल और आप देख सकते हैं, ये सुफा का मुबारक बाद है, तो इस तरह से मैं जानना चाहूँगा, आप से लिए कि कुर्बानी अगर जिनके पास वो समर्थता नहीं है, वो इस चीज को किस तरह से हदा करते हैं, इसका बाद करुबानी तो आपने के बाद करुगानी है, आपने देखा होगा कि हज में लोग जाते हैं, और उस वक्त हज में हज के बाद आपने बाल और अधा साफ करवाते हैं बिलकुल है, तो वबी ऐक कुर्बानी है, तो अगर किसी के पास कुर्बान गाह जाने का, मिना मतलब कुर्बानी करने का कुछ नहीं है, तो जैसे चाहे कुर्बानी दे, जो चाहे कुर्बानी दे, एक अंडे की कुर्बानी दे, किसी गरीब को दे दे, वो भी कुर्बानी है, कुर्बानी का मसलर ये कि एक नियक से है क कुर्बानी तो उस समय से चला रहा है जड़त आदम अलिए स्दा पेंब तो ऐस ने क्एल और गुळ्ण शुन मी दो वह पंधता था कि एक आ पाली को को खेश कबूल हो जाता था तो ये कुर्बानी दिल से है नियत से है ठीक है ना इस से नहीं है कि हम जो है ये कुर्बानी कर रहे हैं तो दिखावे के लिए कि हम बड़े-बड़े बकरे जबर कर दिये और हमने इतने लोगों को खिला दिया और इतना ऐसा कर दिया ऐसा कुछ भी नहीं तो ये अल्ला के प्रतिस समर्पन का भाव और मैं कुर्बान हूँ आप पर मेरे पास जो भी अजीज चीज है मैं उसको आपके नाम से कुर्बान करने ना चाहता हूँ इसी पर अधारित है कुर्बानी का पर पर कुर्बानी तो आपके हमारे हिंदू मजभ में भी है वहां र आपके लिए तो वही कुर्बानी है इस तरह से यहां खुबसूरत सा पर्ब आज बड़ी हरसो उलास के साथ मना रहे हैं और कोरोना का ध्यान रखते हुए बाहर नहीं निकल रहे हैं अपने भाइचारे से मिल रहे हैं और खुशी-खुशी मना रहे हैं तो यह आप ने इतना कि आखिर कुर्बानी क्यों मनाई जाती है इसमें कितने सुद्धा है यह परंपरा रही है मुसल्मान भाईयों की शदियों से परंपरा रही है अपने आपको समर्पित कर देना ही कुर्बानी है धन्यवाद